जहां एक ओर कुरोना वारस को देखते हुए देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र बोधी द्वारा पूरे देश को लॉक्टाउं कर दिया गया वहीं अगर आम जर्मानस की दिन चर्या की बात की जाए तो उनके खान पान को देखते हुए सरकार द्वारा सुबा 6 से 11 बचे तक रासन की दुकान खोलने के आदेश दिये गए वहीं लोगों के लिए होम डिलेवरी की भी विवस्था की गई और गरीब और मलीन बस्तियों में रहने वाले लोगों के लिए सरकार पुलिस वा सोसल वर्कर द्वारा खाने के पैकेटों को वित्रन किया जा रहा है लेकिन वहीं दूसी तरफ जानवरों को खयाल रखने के लिए किसी को चिंतत तक नहीं है तो वही जानवरों के खान पान की विवस्था के लिए एक संस्था आगे बढ़कर आई जिसका नाम Relief Animal Welfare है इस संस्था की तरफ से जानवरों को रोटी, ब्रेट, पेडिग्री जानवरों तक पहुचाने का काम किया जा रहा है इस महौल को देखते हुए ना तो जहां आदमियों को घर से निकलने की इजाज़त है और ना ही कहीं रासन की दुकाने खुली हुई है वही जानवरों के हित के लिए यह संस्था Relief Animal Welfare का सरानिय काम कर रही है कानपूर से समवाता था हिमांसुर जिर्वास्ताव की रिपोर्ट यहां खाना इन सब का इंतियाम करते हैं इवन हमाँ साथ कुछ डॉक्टर्स भी जोड़े हुए हैं लेकिन आज जब से कोरोना वाइरस के विए से लॉकडाउन हुआ है तो होटल्स दुकाने यह सब बंद हो गए हैं तो इसके जो डॉक्स हैं काउस हैं उनको जो खाना मिल जाता था थोड़ा बहुत शाम का या सुबह का प्रशासन से मंजूरी ले करके की सोचल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए हम लोग जोएस को सबको खाना खिलाए दवाई लगाए जो इंजड है उनकी लिए इलाज मुहिया कर रहे हैं यह हम लोग करते हैं कितने दिन finger कर चाम करते जी आगे हम इसी तरह से काम करते रहेंगे और पर समय जैसे कि कल पर्शो तक 5860 हो पारे थें आज तो आध present 2700 सुक्त ऑफास के ho गए-200 के एस आपस हो गए हैं काॉंट नहीं कर से कउनफ पार हो हुए होग लोग नहीं कर Min क्या करना नहीं जहां मिल जा रहा है जैसे रास्ते में जहां निकल रहे हैं देख रहे हैं कोई इंजर्ड या भूका है उसको खिला रहे हैं